लिखा गया है उस पुत्र को अधिकार आप किसे देंगे मेरी प्रोपटी का अधिकारी कौन होगा मेरा बेटा होगा आपकी प्रोपटी का अधिकारी कौन होगा आपका बेटा होगा अब यहां जो है इसका जो स्यासन है इसकी जो प्रोपटी है इसका अधिकारी यह किसको ब प्रभू आप सबको बताई से आशिज दे आमिर हम बात कर रहे हैं शैतान के चक्रवियू के पहले भाग में हमने सीखा था कि शैतान के चक्रवियू से हम कैसे अपने आपको बचा सकते हैं आज हम सीखेंगे कि शैतान का काम करने का तरीका क्या होता है जब हम उसके काम करने के तरीके की जानकारी होएगी, तो हम शेतान के चक्रवीू से बचने की कोशिश कर सकते हैं, परमेश्व का वचन इस बात को बताता है, शेतान का का तरीका है, वो कैसा है, पहले हम इसको समझ ले पहला है, शेतान परमेश्व की तरह कारी करने की कोशिश करता है ध्यान कीजेगा कि शेतान जो है वो परमेश्व के तरह काम करने की कोशिश करता है ताकि लोगों के अंदर ये भ्रह्म पैदा कर सके कि ये काम परमेश्व का है ये काम परमेश्व ने करा है परमेश्व ने किया या परमेश्व के द्वारा किया जा रहा है और लोग उसमें फस कर जो है अपने जीवन को जो है बरबात कर जाते हैं क्योंकि हमें शैतान के काम करने का तरीका पता होना चाहिए क्योंकि वो बिल्कुल वैसे ही काम करता है मेरे साथ आप निकाल सकते हैं होशे ग्याराद है उसके नौपत मैं अपने क्रोध को भड़कने ना दूँगा और ना मैं फिर एप्रेम को नाश करूँगा क्योंकि मैं मनुष नहीं परमेश्वर हूँ मैं तेरे बीच में रहने वाला पवित्र हूँ मैं क्रोध करके ना आऊंगा अब यहां परमेश्वर यहां जो में बात है मुख बात पर मैं बात करूँगा यहां परमेश्वर क्या कहता है, मैं मनुष नहीं हूँ, मैं परमेश्वर हूँ, मैं परमेश्वर होने का मतलब सर्वोच स्रिष्टी करता परमेश्वर, ब्रहमांड का रचने वाला, रचायता जो है, परमेश्वर वो है, परमेश्वर अपने आपको बताता है, मगर अब ध बचन मेरे पास पहुचा हे मनुष के संतान सोर के प्रदान से कहे परमेश्वर यहावा यह कहता है तू मन में फूल कर यह कहता है मैं इश्वर हूँ मैं समुंदर के बीच परमेश्वर के आसन पर बैठा हूँ परन्तु यदपी तू अपने आपको परमेश्वर सा दिखाता है तो अभी तू इश्वर नहीं मनुशी है अब देखे शैतान को क्या है एक मनुश की कैटेगरी में रखा गया है और यहां परमेश्वा का वचन क्या कह रहा है कि वो कह रहा है कि मैं इश्वर हूँ मैं समुंदर के आसन पर मैं हमने अपने प्रकाशिद वाकिक के अंदर कई बार इस बात को पढ़ा है कि समंदर किसको दरसाता है लोगों को भीड को और चाती को और घराने को इनको दरसाता है यानि वो लोगों के बीच में अपने सिहासन को लगाए अपने आपको इश्वर प्रिगट कर रहा है इश्वर दर सारा है अब देखे परमेश्वर कहता है मैं मनुष नहीं मैं परमेश्वर हूँ और यहां पर सैतान भी क्या कह रहा है मैं परमेश्वर हूँ मैं इश्वर हूँ और वो अपने आपको परमेश्वर सा दिखाता है परन्तु वो परमेश्वर है नहीं दूसरा थल इसलिए नहीं करेगा वो है परमेश्वर वो है परमेश्वर नहीं है वो आपने आपको परमेश्वर दिखा रहा है तो वो आपने आपको घमन परगट कर रहा है दूसरा है उसका काम करने का तरीका जो है शैतान परमेश्वर की तरह ट्रिनिटी यानि त्रियेक में जो है वो जो आने वाला है, शर्वर्शक्तिमान ये कहता है कि मैं अल्फा और उमेगा हूँ, अब यहाँ परमेश्वर जो है, अपना ट्रिनेटी रूप जो है, वो प्रिगेट करता है, यानि परमेश्वर का वचन क्या कहता है, जो है पवित्रात्मा, जो था, सृष्टी करता के रू परमेश्वर जो है, वो आने वाला है, यहाँ परमेश्वर जो है इस बात को, वो आपने तीनों रूप को परगट करता है, और दूसरा कुरंतियों 13, उसके चौदमे पद में, यहाँ लिखा हुआ है, परमेश्वर का प्रेम और पवित्रात्मा की सहभागता, तुम सब के साथ होती रहे, यह पहला पत्रस एक का दो भी आप पड़ सकते हैं, अब यहाँ पर देखें, तीनों रूप के बारे में बता रहा है, अब किन चीजों के बारे में बता रहा है, प्रभी येश्वर मसी के अनुग्रह के बारे में बता रहा है, जो हमें मिलता है, और प्रभुनिन जगत से ऐसा प्रेम करा प्रमेश्य का प्रेम दिखा रहा है और पवित्रात्मा की सहभक्ता यानि प्रभुट्रात्मा की संगती तीनों चीजों को प्रिगट करता है अबर, जब आप मत्ति 3-16 को पढ़ेंगे तो जब प्रभु येश्व मसी बत्तिसमा लेकर पानी से उपर आता है तो पवित्र आत्मा कबूतर की नाई उसके उपर उतरता है प्रभु येश्व मसी जो परमेश्व का पुत्र है पवित्र आत्मा जो कबूतर की नाई उसके उतरा है और फिर ये अकाश्वानी होती है कि परमेश प्रत्वी के रहने वाले जिनके नाम जगत की उत्पत्ती के समय से जीवन की पुस्तक में लिखे नहीं गए इस पशु की ये दशा देखकर कि पहले था अब नहीं है और फिर आजाएगा अच्छंबा करेगा यानि ये पशु ये एक राज है ये कलीसिया है जो पहले तो थी यानि बहुत इसका बोलबाला था और इसने बहुत पूरी दुनिया पे राज करा और बहुत कलिश जो है करा परन्तो अब है तो मगर अभी वो पावर में नहीं है वो पावर में नहीं है मगर एक समय ऐसा आए की जो है परमेश्व का वचनी इस बात को बता रहा है ज़रा ध्यान दीजेगा जब आप परकाशिद वाक के तेरा अध्याय उसका एक और दो पत मैं फिर से पढ़ रहा हूं ज़रा ध्यान दीजेगा तब मैंने एक पशु को समुंदर में से निकलते हुए देखा जिसके दस सिंग और साथ सिर थे उसके सिंगों पर दस राजमुकुट और उसके सिरों पर परमेश्व की निंदा के नाम लिख्ये हुए थे जो पशु मैंने देखा वे चीते के समान था और उसके पाउं भालू के से थे और मूँ सी कासा था उस अजगर ने अपनी सामर्थ और अपन के से दो सिंग थे और वे अजगर के समान भोलता था अब जड़ा ध्यान दीजेगा परमेश्व का वचन यहां पर क्या कहता है कि ये जो अजगर है अजगर कौन है अजगर वो शेतान और इबलीस को जो है वो अजगर कहा गया है जब आप यहना आट अदै उसका चवालिस पढ़ेंगे वहाँ पर येश्व मसी कहता है तुम अपने पिता की लालसों को पूरा करते हो क्योंकि वो जूट है वरन जूटों का पिता है और वो हत्यारा भी है अब वो जो है शेतान को जो है क्या कहा गया है जूटा और जूटों का पिता का गया है जो लोग भी जूट जूट बोलते हैं वो जो हत्यारे है वो उनका पिता है परमेश्यव का वचन जो है इस बात को बता रहा है इस शेटान ने जो है यह जूट के पिता ने अपना सियासन अब यहाँ ध्यान दीजेगा जो पशूश समुंदर में से निकला है अब पशू का मतलब क्या है यह एक आज यह एक कलीस्या जो है जो समंदर यानि लोगों के बीच में से जो प्रिगट हुई है ठीक है यह उसके बारे में वर्णन है और शातान ने अजगर ने इस पश्चु को जो समंदर में से निकला है इसको अब देखे पहला पश्चु कौन है अजगर है दूसरा कौन है समं समुदर में से निकला है उसको इसने क्या करा है ध्यान दीजेगा दूसरा पत यहां से पढ़ रहा हूँ उस अजगर ने अपनी सामर यानि अपनी सारी शक्ती और अपना सिहासन और बड़ा अधिकार जो है उसको दे दिया अब ये तो एक पशु हो गया परमेश्व का वचन जो है इस बारे में बात करता है और उसने अपना सिहासन और अपना बड़ा अधिकार उसको दे दिया परकाशित वाक्ये तेरा दो में अभी हमने पढ़ा इसलिए आप इसे भी पढ़ सकते हैं दूसरा थलसनकियों दो अध है उसके तीन पद में लिखा गया है उस पुत्र को अधिकार आप किसे देंगे मेरी प्रोपर्टी का अधिकारी कौन होगा मेरा बेटा होगा आपकी प्रोपर्टी का अधिकारी कौन होगा आपका बेटा होगा अब यहां जो है इसका जो सिहासन है इसकी जो प्रोपर्टी है इसका अधिकारी यह किसको बना रहा जो उसका पुत्र कौन है? वो जो कलीसिया है, वो विनाश का पुत्र एक राई गई है उसको धियान रखेगा कि शेतान जो है किस तरीके से काम कर रहा है Trinity में, 3-1 में, जैसे परमेश्वर स्रिष्टी करता के रूप में, प्रभी येश्व मसी के रूप में और पवित्रात्मा के रूप में कारी करता है, ऐसी शैतान भी कर रहा है, शैतान जो है, इबलिस यानि शैतान के रूप में उसने काम किया है, एक जूटों के पिता के रू निकला है वहाँ क्या लिखा हुआ है फिर मैंने एक और पशु को प्रत्वी में से निकलते देखा उसके मेमने से दो सिंग थे और वे अजगर के समान बोलता था ये जो है ये जो पशु निकला है प्रत्वी में से इसकी कतनी और करनी में आनता रहे ये कहता कुछ है और करता कुछ है। यह भी एक राज्य है और यह राज्य जो है यह सही माने में अगर मैं आपको बिल्कुल खूल के بتाऊं तो यह सही उक्त राज अमरीका को दर्साता है जियां और जो पशु == वो निकला है समुन्दर में से यह रूम को दर्साता है जिव जी वो रोम राज है और शेतान जो है अजगर ने अपनी सारी पावर उस रोम राज को दी है और इसको सपोर्ट करने वाला जो है वो अमरीका जो है अभी ये दिखाई नहीं दे रहे हैं पहले थे ये पावर में परन्तु अब नहीं है परन्तु आने वाले समय में ये फिर से पावर में आजाएंगे क्योंकि ये जो पशू है जो प्रतवी में से निकला इनको सपोर्ट करेगा ये तीन जो पशू दिये गए और ये तीन पशू यही नहीं है बाइबल में और भी है मैं आपको बताना चाहिए तो इन तीन पशू की मेंड़क के रूप में निकलते देखा यह चिन दिखाने वाली दुष्टात्मा है जो सारे संसार के राजाओं के पास निकल कर इसलिए आती है कि उन्हें शवर्शक्तिमान परमेश्र के उस बड़े दिन की लड़ाई के लिए इखटा करें अब यहाँ पर है यानि उस अजगर के मूँ से उस पशू के मूँ से जो प्रत्वी में से निकला यानि रूम और उस जूटे भविश्वक्ता यानि जूटी भविश्वक्ता यहां अमरीका को का गया अमरीका के अंदर से बहुत से भविश्वक्ता जो है निकले हैं, बहुत से सेवक जो निकले हैं, सब जुटी भविश्वानी करते हैं, और जुटा प्रचार जो है, वो अमरीका से बहुत जादा, सबसे ज़्यादा ब्रश्टा चार जो है, सबसे ज़्यादा ब्रश्टा ब्रश्टा चार जो है, सबसे ज़्यादा जो बुराई ह वो अमरीकाई के अंदर पाई जाती है आप देख लिए जए वो कहता कुछ है और करता कुछ है और ये तीन जो है इनके मूँ से जो है ये तीन चीजे निकली है ये तीनों चीजे अलग-अलग चीजों को दर्शाती है मगर हम इनके बारे में बात नहीं करें हम त्रिनेटी के बारे में बात कर रहे हैं कि जैसे परमेश्व त्रिनेटी के रूप में काम करता है ऐसे शैतान भी त्रिनेटी के रूप में जो है वो काम करता है और ये तीनों जो है अब इनकी इस्तिती भी देख लिजे इन तीनों की बात कर रहू हूँ मैं, ट्रिनिटी की बात कर रहू हूँ, इन तीनों के विशे में परमेश्व क्या कहता है, परकाशित वाक्त के बीस अध्य है, उसका दस्वा पद जो है, मैं पढ़ रहा हूँ, उनका भर्माने वाला शैतान, आग और गंदक की जील में, जि जुटा पशू है, और जुटा जो भविश्वक्ता है, ये तीनों ना ले जाएगे, ये ट्रिनिटीन की परमेश्व जो है, वो अंत के समय में समाप्त कर देगा, और ये बिल्कुल समाप्त हो जाएंगे, ध्यान दीजेगा, ये ट्रिनिटी की रूप में काम कर रहा है, द तीसरा, पवित्र आत्मा के विरोध में पाप कराता है, अब ध्यान दीजेगा, मती 12 और उसका 32 पत, जो कोई मनुष के पुत्र के विरोध में कोई बात कहेगा, उसका ये अपराद छामा किया जाएगा, परंतु जो कोई पवित्र आत्मा के विरोध में कुछ कहेगा, उस को खड़ा कर दिया जाए तो परमेश्वर उसका जो पाप है वो इस लोग में भी और परलोग में भी छमा नहीं किया जाए और सबसे ज़्यादा जो पाप जो गुना हो रहा वो पवित्रा आत्मा के विरोध में ही शयतान करा रहा अब ऐसे तो बहुत से उधारन मेरे पास है परन्तो अगर मैं सभी उधारन देने लगूँगा तो बहुत समय हो जाएगा और बहुत लंबा मैसेज हो जाएगा परन्तो एक उधारन देना चाहूंगा कि परमेश्वर का वचन जो है पहला कुरंतियों 6 अध्याय उसका 19 पत पढ़ लेगा परमेश्वर का वचन कहता है हमारी दे जो है वो पवित्र आत्मा का मंदिर है और पवित्र आत्मा इस दे में वास करना चाहते है और इसी दे को वो दूशित कर देता है पाप में डाल देता है तो यह जो हम जो परमेश्वर का मंदिर है यानि पवित्र आत्मा का जो मंदिर है इस मंदिर को विनाश करक पवित्रात्मा के विरोध में काम करते हैं और पवित्रात्मा के विरोध में जब काम करते हैं तो पवित्रात्मा अपने मंदिर में नहीं है वो आना चाहता है नहीं आ पा रहा है तो पवित्रात्मा के विरोध में काम है और शैतान जो है वो यही चाहता है कि इनका पाप कभ इस मंदिर को पाक और साफ रखें ताकि पवित्र आत्मा बड़ी खुशी-खुशी इस मंदिर में रह सके और परमेश्व के विरोध में हम खड़े ना हो सके तो शेतान बहुत चलाक है अपना चक्रवियू इस तरीके से डालता है कि हम कैसे फज जाए उसके चक्रवियू में प्रेरितों के काम पांच का तीन है लास्ट पॉइंट पड़ा रहा हूँ पत्रस ने कहा है हननिया शेतान ने तेरे मन में ये बात क्यूं डाली कि तू पवित्र आत्मा से जुट बोले और भूमी के दाम में से कुछ रख छोड़े देखे जो यहां पर परमेश्व का वच जुट बोला कि इतना ही पैसा था उसमें से कुछ रख लिया था परंतु जब इनोंने जुट बोला तो पत्रस ने एक बात वहां पर कही कि तू ने तेरे मन में शेतान ने ये क्यूं डाला कि तू पवित्र आत्मा से जुट बोले ये पवित्र आत्मा का यूप चल रहा है देखें जो है और जो था जो आने वाला जो है ये पवित्र आत्मा जो था परमेश्वर स्रिष्टी करता के रूप में जो आने वाला है नियाए करता के रूप में प्रवियेश्व मसी ये पवित्र आत्मा का रूप हमारी हर छोटी सी छोटी बात जूट हो फरेब हो जलन हो उड़न हो घमंड हो जो भी बाते हैं वो सब पवितरात्मा के विरोध में होती है क्योंकि ये पवितरात्मा का यूग है पवितरात्मा का समय काल है ये वर्तमान समय पवितरात्मा का समय है और हम जो भी काम करते हैं वो पवित्रात्मा के विरोध में और शातान इस बात बच्चे से जानता है इसलिए अपना चक्रविव ऐसा फलाता है कि हम पवित्रात्मा के विरोध में काम करें और हमारा पाप शमाना हूँ तो आई हम पवित्रा आत्मा के विरुद में काम ना करें, ताकि शातान के चक्र भी में ना फसें, और प्रभु की आशिशों को प्राप करें, प्रभु आप सब आशिव के आने.